ईडी के दफ्तर में जाना है। मुझे लगता है कि वो भी किसी समय का इंतजार कर रहे थे और यह षड्यंत्र की पनडुब्बी जो पानी में डूब डूब करके काम कर रहा था, ऊपर आने की ताकत नहीं रख रहा था, आज उस पनडुब्बी को धीरे धीरे बाहर लाने का प्रयास किया जा रहा है। महामहिम ने दूसरा मंतव्य चुनाव आयोग से मांगा है।
झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंतसोरेन ने ईडी कार्यालय जाने से पहले राज्यपाल रमेश बैस पर जमकर हमला बोला और कहा कि राज्यपाल संवैधानिक पद पर रहते हुए षड्यंत्रकारी दल को संरक्षण दे रहे हैं। साथ ही हेमंतसोरेन ने कहा कि चुनावआयोग ने 2 महीने पहले ही अपनी रिपोर्ट राज्यपाल को भेज दी थी, लेकिन राज्यपाल पता नहीं किस मौके का इंतजार कर रहे हैं।
चुनावआयोग महीनों पहले राज्यपाल महोदय को अपना मंतव्य दे चुका है, लेकिन राज्यपाल महोदय अभी तक उस लिफाफा को उन्होंने नहीं खोला। मुझे लगता है कि वो भी किसी समय का इंतजार कर रहे थे। और आपने सुना है, पूरे देश के खबरों में चला, महामहिम ने दूसरा मंतव्य चुनावआयोग से मांगा है जो बिल्कुल ही असंवैधानिक था। और जब हमने इसकी जानकारी चुनावआयोग से लिया तो पता चला कि महामहिम ने कोई दूसरा मंतव्य नहीं मांगा, लेकिन खबरों में चलाता जरूर है, उनका बयान जरूर आता है और राज्य में फटाके बम फोड़ने की बात करते हैं और उनका बयान आता है, ईडी का सम्मन चालू हो जाता है और उसके बाद धड़ाधड़ सत्ता पक्ष के विधायकों पर छापामारी होती है, कभी इनकम टैक्स का, कभी ईडी का। बड़ा दुर्भाग्य है। और जो मुझे अभी जो खबर आ रही है, और भी विधायकों के ऊपर, सत्ताधारी विधायकों के ऊपर ये छापा मारने की तैयारी कर रहे हैं। ये कहीं ना कहीं राज्यपाल भी राजनीतिक से जो संवैधानिक पद है, जिसको हम कहते हैं कि ये पार्टी से संबंध नहीं रखता है, निष्पक्ष इनका विचार आता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है ऐसे कार्यकलाप से कि वो ऐसे षड्यंत्रकारी राजनीतिक को और दलों को संरक्षण दे रहे हैं। आज मैं राज्य का मुख्यमंत्री हूं, एक संवैधानिक पद पर हूं और जिस तरीके से सम्मन की कार्रवाई चल रही है, लगता है कि हम लोग देश छोड़ के भागने वाले लोग हैं। और मेरे राजनीतिक इतिहास में मुझे नहीं लगता है व्यापारियों को छोड़कर कोई राजनीतिक दल देश छोड़ के भागा हो या राजनीतिक दल के नेता देश छोड़ के भागे हो। कि किस तरीके से 1000 करोड़ का घोटाला के बारे में जो जिक्र आया है साहिबगंज जिले से, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है कि सालाना भी अगर हम देखें पूरे राज्य में स्टोन चिप्स से 1000 रुपए की आमदनी भी नहीं होती है। इसका आधार कैसे बना, कैसे नहीं बना, ये समझ से परे है। और 1000 करोड़ रुपए का घोटाला करने के लिए कितने करोड़ों का खनन होगा, उनका ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगा, और जो विगत 2 साल को अगर हम देखें, जब से एजेंसी जांच कर रही है, जो आरोप लगे हैं वो कहीं से संभव प्रतीत नहीं होता।
बहरहाल झारखंड की राजनीति इन दिनों पूरे देश भर में सुर्खियां बटोर रही है। हेमंत सोरेन ने अपने ऊपर लगे आरोपों को बेबुनियाद बताया। साथ ही राज्य के राजनीतिक हालात को लेकर बीजेपी और राज्यपाल रमेश बैस को जिम्मेदार ठहराया। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में राज्य की राजनीति में और क्या कुछ देखने को मिलता है। live लगातार के लिए रांची से डेस्क की रिपोर्ट।